फॉरवर्ड शॉट लेग, पाकिस्तान जीत गए। चलो जी, पाकिस्तानियों को मुबारक हो, आप टेस्ट मैच जीत गए और टेस्ट सीरीज भी जीत गए और मेरी भविष्यवाणी सही हो गई जो मैंने सेकंड टेस्ट के बाद बोला था कि पाकिस्तान ये सीरीज जीत रहा है और आराम से जीत गए।
पाकिस्तान वन।
बाय the way, क्या फाइट दिखाई नौमान ने, क्या फाइट दिखाई साजिद ने, और ये सीरीज ऐतिहासिक जीत है, एक हिस्टोरिक जीत है पाकिस्तानियों के लिए। बहुत बहुत मुबारक हो, you deserve it guys. And
और पाकिस्तान ने रावलपिंडी टेस्ट मैच जीत कर ये सीरीज दो शून्य से जीत लिया है। जिस तरह से हाँ हाँ दो एक से जीत लिया है।
दो एक से, दो एक ना,
और जिस तरह से सीरीज की शुरुआत में मुल्तान टेस्ट पहला मैच इंग्लैंड ने जीता था, ऐसा लग रहा था कि यहां पर जो है पाकिस्तान के पास जवाब नहीं होगा, लेकिन जवाब आया नुमान और साजिद खान के नाम पर।
साजिद खान के
और।
ये बाबर आजम, शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह या रिजवान नहीं कर पाए, वो काम आउट ऑफ द सिलेबस आए साजिद और नुमान ने करके दिखा दिया। मतलब यार क्या तारीफ की जाए, जितनी तारीफ की जाए उतना कम है।
जैसा कि हाईलाइट्स में आपने देख ही लिया है, आगे चल के डिटेल में मज़ीद वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान ने इंग्लैंड को टेस्ट मैच में बुरी तरह शिकस्त देकर सीरीज़ भी अपने नाम कर ली है। इस टेस्ट मैच में पाकिस्तान की जानिब से काफ़ी डोमिनेशन दिखाई गई है। पाकिस्तान की बैटिंग हो, बॉलिंग हो, हर लिहाज से पाकिस्तान ने बहुत कमाल की कारकर्दगी दिखाई है। जबकि दूसरी तरफ भारत अपने ही होम ग्राउंड में न्यूजीलैंड के हाथों बुरी तरह एक्सपोज हो रहा है। आइए देखते हैं इस हवाले से भारतीय मीडिया क्या बात कर रहा है।
फॉरवर्ड शॉट लेग, पाकिस्तान जीत गए। चलो जी, पाकिस्तानियों को मुबारक हो, आप टेस्ट मैच जीत गए और टेस्ट सीरीज भी जीत गए और मेरी भविष्यवाणी सही हो गई जो मैंने सेकंड टेस्ट के बाद बोला था कि पाकिस्तान ये सीरीज जीत रहा है और आराम से जीत गए।
पाकिस्तान वन।
बाय the way, क्या फाइट दिखाई नौमान ने, क्या फाइट दिखाई साजिद ने, और ये सीरीज ऐतिहासिक जीत है, एक हिस्टोरिक जीत है पाकिस्तानियों के लिए। बहुत बहुत मुबारक हो, you deserve it guys. Atlee Pakistan वहां पे मैच जीत चुका है। मैं तो ये बोल रहा हूं, आप एक joint player of the match दें वहां पर नौमान दद्दू को और साजिद कटप्पा को,
जी।
इक्वल कंट्रीब्यूशन।
दोनों deserve, and joint player of the series दोनों डिजर्व करते हैं।
हम्म।
जिनको बोला गया कि इनको रिटायर करा दो, जिनको बोल रहा था बाबर आजम कि इनको तो रिटायर हो जाना चाहिए, वो वापस आके दूसरा टेस्ट मैच में घुमाते हैं सीरीज और तीसरा टेस्ट मैच बैटिंग से जिताया उन्होंने। यार देखो, स्पिन ट्रैक पे विकेट तो आप लो गई, लेकिन जब 177 फॉर 7 हो गया, पहले नोमान दद्दू 40 रन मार गए, फिर कटप्पा जबड़े से भाई दो स्टिचेस लग गए, खून आ रहा है, खून आ रहा है, 48 नॉट आउट गया, वो आउट नहीं हुआ एंड तक। <laughs> सऊद शकील के साथ, सऊद शकील ने बड़ा सौ मारा 122 और फिर फाड़ के रख दिया इंग्लैंड को। जब आए वापस, चार वो ले रहा है, पांच वो ले रहा है, जो रूट उधर देख रहा है, ब्रुक उधर देख रहा है, ऐसी की तैसी तुम्हारी, फाड़ के रख दिया और पाकिस्तान यहां पे टेस्ट मैच जीत गया।
नहीं, हंड्रेड उन्होंने स्पिनिंग ट्रैक दे देकर वहां हालत खराब कर दी दोनों ने।
यार आप जो एफर्ट लगाया ना साजिद ने, और जो धड़ल्ले से बोला है उसने कि यार मैं अच्छा, मैं अच्छा करता था, मुझे ड्रॉप करते थे, मुझे क्यों नहीं खिलाते थे, उसने आके सीधा बोला ना, आड़े हाथों लिया बाबर आजम को।
क्लियर बोला। हाँ।
तो बात सच है कि आपके पास टैलेंट पड़ा हुआ है, आपके पास स्ट्रैटेजी पड़ी हुई थी। देखो numan ali 18 ओवर 42 रन और 6 विकेट,
क्या बात है।
क्या बात है यार।
यार ये मजाक है क्या छह विकेट लेना?
अनबिलीवेबल
जैसी मर्जी पिच
पहली इनिंग्स में छह
हार ही नहीं
हो, साजिद खान 18 ओवर 69 रन चार विकेट, मतलब छह चार छह चार दस पूरे के पूरा उसने
विकेट साजिद के थे।
आपस में ही।
इंग्लैंड को खत्म ही कर दिया भाई। सिर्फ और सिर्फ 36 का टारगेट, एंड जो 70 की लीड मिली थी ना इन दोनों ने दिलाई थी।
आपस में ही बांट लेते हैं ये।
देखो सऊद शकील 100 तभी मार सकता था साथ में कोई खड़ा हो, इन्होंने हार ही नहीं मारी।
हम्म।
177 से 344, और मैं कल भी यही बोल रहा था जब ये 177 से 344 जा सकते तो हमारे प्लेयर भी इस टारगेट को चेस कर सकते हैं। तो ये एक लर्निंग है भाई कि कभी भी टेस्ट मैच में हार नहीं माननी चाहिए, आपको वापस मौका मिलता है, हर एक सेशन में टेस्ट मैच रूप बदलता है। बट इन दोनों तो जो कर दिया है ना, मैं फिर वही बोल रहा हूं भाई, इन दोनों को ज्वाइंट प्लेयर सीरीज मिलना चाहिए।
बिल्कुल दे देना चाहिए जॉइंट प्लेयर of the
इन,
इतिहास याद रखेगा।
series.
ये देखो जैक क्रॉली दो रन, डकेट बारह रन, ओली पोप एक, रूट तैंतीस, हैरी ब्रूक छब्बीस, तीन।
बेन स्टोक्स से तो
स्टोक्स को तो भाई स्टोक्स से तो खेला ही नहीं जाता, वो इंडिया में भी आया था अपनी शक्लें देख रहा था, वो
बैटरी है।
वैसे
पाकिस्तान में गया शक्लें देख रहा था, तो टूटा है स्टोक्स का घमंड।
वैसे रूट
स्टोक्स का घमंड कितनी बार टूटेगा?
बड़ी बैज बॉल, ये बैज बॉल बैज बॉल करते थे, 112 ऑल आउट।
हाँ।
रूट भी वैसे पूरे तरीके से फ्लॉप ही रहा है स्पिन के सामने।
नहीं नहीं, ये बैज बॉल, ये जो बैज बॉल बैज बॉल करते थे 112 पे इनके परखच्चे उड़ा के रख दिया, अब कर लो बैज बॉल। तो रिजवान ने सही बोला था, नो बैज बॉल,
ये करेंगे बैट बॉल इस आकिब बॉल
आके
आकिब बॉल।
आकिब बॉल उन्होंने ही कराया ये सारा चेंज जो बाबर बाबर को हटा बाबर को हटाया ही गया इसीलिए।
सही बात है कि स्पिन ट्रैक बाबर को हटाना भाई साहब, शाहीन को हटाना, नसीम को हटाना, एक पेसर रखना, आमिर जमाल एक पेसर, उन्होंने सारे
हट हाँ एक पेसर के साथ।
मीडियम पेसर वो भी।
पेसर हटा दिए, बाहर करो, स्पिन ट्रैक दो और फिर बॉलर को लाए। ये अगर आपके पास ऐसे बॉलर थे तो आपने क्यों छुपा के रखे हुए थे, क्यों आप रिटायर कराना चाहते थे?
खिलाना नहीं चाह रहे थे ना।
क्योंकि आप
और पाकिस्तान ने रावलपिंडी टेस्ट मैच जीत कर ये सीरीज दो शून्य से जीत लिया है। जिस तरह से हाँ हाँ दो एक से जीत लिया है।
दो एक से, दो एक ना,
और जिस तरह से सीरीज की शुरुआत में मुल्तान टेस्ट पहला मैच इंग्लैंड ने जीता था, ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर जो है पाकिस्तान के पास जवाब नहीं होगा, लेकिन जवाब आया नुमान और साजिद खान के नाम पर।
साजिद खान के
और आपको बता दें कि तीन साल बाद पाकिस्तान ने सीरीज जीती है और 18 साल बाद इंग्लैंड को अपने घर पर हराया है।
के नौ विकेट हैं, एक के दस विकेट, एक ने छह लिए, एक में तीन लिए, और दूसरी इनिंग में ए, आ, साजिद ने छह लिए तो इन्होंने चार लिए।
हम्म हम्म
तो एक तरह से कोलैब कह सकते हैं, दोनों ने ऐसा कोलैब किया है कि इंग्लैंड की बल्लेबाजी जो है धराशायी हुई है। और क्या बुरी तरह से, मतलब पहला टेस्ट मैच जब शाजिया ने भी बताया कि पहला टेस्ट मैच जब मुल्तान में इंग्लैंड ने जीता था तो किसी ने नहीं कहा था कि भाई ये चीज हो सकती है। पाकिस्तान टीम ने थोड़े से चेंजेस किए और उसके बाद जो पाकिस्तान टीम वापस नजर आई है, इसी के इसी पाकिस्तान के बारे में हम कहते हैं कि भाई आ, ये टीम कुछ भी कर सकती है।
हम्म
तो अभी हाल फिलहाल अगर देखें तो इंग्लैंड से एक टेस्ट मैच हारने के बाद ये सीरीज जीती है। उससे पहले बांग्लादेश के खिलाफ ये सीरीज हारे थे, बड़ी छीछा लेदर हुई थी, लेकिन इंग्लैंड को हरा के उन्होंने थोड़ा सा जो मरहम पट्टी है वो की है,
यहाँ पर देखो जय सीधी बात है, जब इंग्लैंड की बात आती है, एशियन कंडीशंस में बात आती है, कितने मैचेस जीते हैं एशियन कंडीशन में। इंडिया के खिलाफ जब खेलने आई थी, पहला टेस्ट मैच जो है वहां पर एक टफ फाइट देने की कोशिश की थी, उसके बाद जो है चार एक से इंडिया ने जीता था ना, और मुल्तान टेस्ट के, के यहाँ पर जो है जीत से शुरुआत की। तो आप ओवरऑल देखा जाए तो दो ही टेस्ट मैच जीता है ना यहाँ पे एशियन कंडीशन में आके, उससे बाद तो सारे टेस्ट मैच जो है आपने हारे।
जीते
और हाउ हल्ला यहाँ पे यहाँ पे पाकिस्तान टीम को लेकर भी जरूर हुआ था, जिस तरह से मुल्तान टेस्ट में उन्होंने आ, खेला था, लेकिन उसके बाद जो मुल्तान टेस्ट में सेम पिच का इस्तेमाल करके उन्होंने स्पिनिंग कंडीशन, उनको अपनी स्ट्रेंथ पता चली, बड़ा डिसीजन लिया बाबर को हटाकर, और उन्होंने कहा कि बस बहुत हो गया भाई, फॉर्म अच्छा नहीं है, दूर रहिए टीम से, नए लोगों को लेकर आए और आपने स्पिनर्स पे अपनी स्ट्रेंथ पर भरोसा किया, वहां पर टेस्ट मैच जीता।
इसके बाद इंग्लैंड खड़ा नहीं हो सकता था। एंड इवन numan ali भाई 84 बॉल्स में 45 रन।
84 बॉल।
अगेंस्ट इंग्लैंड जो है 2015 के बाद जो पहला टेस्ट सीरीज जीत आई है। इसके अलावा this is the only second time Pakistan ने तीन मैच टेस्ट सीरीज जो है जीता है आ, पहले टेस्ट में हारने के बाद, जो कि लास्ट हुआ था 1995 जिम्बाब्वे में। तो आप जब हम पाकिस्तान क्रिकेट की बात करते हैं जय, तो बहुत सारी चीजें आती है, बहुत अनएक्सपेक्टेड चीजें होती हैं। जब आप उनसे एक्सपेक्ट करते हैं तो पाकिस्तान डिलीवर नहीं करता है, और बहुत सारी चीजों पर जो है उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि ये अब ऐसा परफॉर्म करेंगे। जीता जीता है मैच जो है वो हारने की काबिलियत पाकिस्तान रखता है, लेकिन आपको उसी तरह से सरप्राइज करने की भी काबिलियत पाकिस्तान रखता है।
शाजिया, जब
लिए बाबर आजम, शाहीन शाह अफरीदी, नसीम शाह या रिजवान नहीं कर पाए, वो काम आउट ऑफ द सिलेबस आए साजिद और नुमान ने करके दिखा दिया। मतलब यार क्या तारीफ की जाए, जितनी तारीफ की जाए उतना कम है। Game changer for Pakistan Sajid and Noman, दो भाई दोनों तबाही। मतलब इंटरेस्टिंग यार, इंटरेस्टिंग। साजिद नुमान, इन दोनों को आप ब्रदर्स ऑफ डिस्ट्रक्शन कह सकते हैं। गेंदबाजी करते हैं तो पूरी की पूरी टीम जो है उसे ऑल आउट कर देते हैं, बल्लेबाजी करने आते हैं तो ठहर कर खूंटा गाड़ देते हैं और बड़ा बड़ा स्कोर बना देते हैं। साजिद तो लंबे लंबे छक्के मारते हैं। पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच में बेसबॉल वाली जो कहानी थी वो एक्चुअली साजिद के ऊपर थी। भाई साहब चार छक्के मारे इसने और अपनी पर्सनैलिटी में दिखाया, छक्का इसे कहते हैं। नुमान भाई ने भी छक्का मारा यार, और पाकिस्तान के लिए असली गेम चेंजर साबित हो गए। पाकिस्तान के इन दोनों ने बताया कि बेसबॉल क्या होती है। एक्चुअली बेसबॉल का इन्वेंशन जिस पाकिस्तान में हुआ था उससे दफन करने में भी यही दोनों रहे, साजिद और numan ali. और इनकी वजह से पाकिस्तान अरसे बाद पाकिस्तान के अंदर एक टेस्ट सीरीज जीतने वाली है। पाकिस्तान एक हारी हुई टीम थी जो बैक टू बैक मैचेस हार रही थी, फंसी हुई थी, लेकिन इन दोनों की वजह से मैच बदला, वक्त बदला और उसका नतीजा ये रहा कि अब चीजें बदल रही है, बदल रही है भाई साहब चीजें। दो टेस्ट मैच में तीन इनिंग में इन दोनों ने मिलकर लगभग नब्बे ओवर गेंदबाजी की थी लगातार, उसके बाद हटा था मामला और उसका नतीजा ये रहा कि दो गेंदबाजों ने मिलकर सेकेंड टेस्ट मैच में सभी बीस विकेट निकाल दिए जो हिस्ट्री का पार्ट थे।
आप फ्लैट ट्रैक पे खुद के रन बनाते थे, पाकिस्तान हार जाए भाड़ में जाए।
हार जाए कोई दिक्कत नहीं,
सो हैट्स ऑफ यार to Noman Ali and Sajid Katappa,
unbelievable,
क्या ही खेला है।
definitely very very well done and I mean it is a great achievement for Pakistan.
thumbs up.
जो टीम तीन साल में एक टेस्ट मैच नहीं जीती, आज उन्होंने इंग्लैंड को अपने घर में हरा दी टेस्ट सीरीज, चाहे अपनी पिच जो भी है। देखो हर टीम होम एडवांटेज लेती है।
हम्म
आपने मतलब की पिच कम से कम आपने दिखाया भाई हम भी टेस्ट मैच जीत सकते हैं, हम क्यों फालतू में तीन साल से हार रहे हैं।
हम्म
हम्म।
इसका मतलब कोई जरूरत नहीं थी हारने की, तुम जबरदस्ती हार रहे थे। बताओ, ये पहला देश है जो खुद ही हरवाए जा रहा है अपने आप,
खुद ही अपनी टीम को हरवाया
बाबर
खुद ही हारे जा रहे, खुद ही हारे जा रहे।
जा रहा है।
बाबर स्पिन खेल नहीं सकता है,
और बाय द वे Noman
वो वेरी स्टूपिड।
फ्लैट ट्रैक बना लिया।
Numan Ali Sri Lanka में थे, श्रीलंका जब ये गए थे जीते थे सीरीज वहां पे नोमान अली खेल रहे थे।
इनका पाकिस्तान का ना बैटिंग, बैटिंग का कार्ड दिखाओ मेरे को, वो देखने में बड़ा इंटरेस्ट है बिकॉज numan ali साजिद खान ने जिस तरीके से बैटिंग करी है ना यार।
48, 45, 48 not out.
मैं हैरान हूं। अच्छा मुझे ये नहीं पता था कि साजिद।
तो ये थी आज की वीडियो। अगर आप भारतीय मीडिया का रिएक्शन देखना और सुनना पसंद करते हैं तो Uzair Cricket को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आए आपके पास फ़ौरन से नोटिफिकेशन आ सके। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और टिकटॉक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको।